Diya Jalate समय यह गलती न करें, रूठ कर चली जाएंगी माता लक्ष्मी, समाप्त हो जाएगी घर की धन और दौलत। मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nakshatra Rahasya चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। यह ध्यान रखें, हम सभी पूजा करते हैं, कभी-कभी अनजाने में हमसे ऐसी गलतियां हो जाती हैं जिसके कारण से धन की कमी होने लगती है। जब भी दीपक हम जलाएं, एक रुई बत्ती यदि मैंने जलाया और वह रुई बत्ती अधजली रह गई तो हम सोचते हैं लाओ इसके ऊपर दूसरी बत्ती रख के जला दें। यह गलती न करें। यदि आपको दोबारा दीपक जलाना है तो पहले जो रुई बत्ती अधजली रह गई थी उसको निकाल करके आप साफ करें दीपक, उसके बाद ही दोबारा जलाएं। अगर पहले की रुई बत्ती जो कि जली पड़ी हुई है दीपक के अंदर, उसके ऊपर आपने दूसरी बत्ती रख करके जला दिया तो यह बहुत बड़ा दोष होता है। मान के चलिए आपके पास जो पैसा रखा है वह भी खर्च हो जाएगा और आप धन से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो सकते हो। दूसरी चीज़ यह ध्यान रखें, कभी भी दोपहर के समय आपको पूजा नहीं करनी चाहिए, खास करके लगभग 12 बजे से लगा करके शाम को 4 बजे तक। इस बीच में भगवान के आराम का समय होता है। यदि खड़ी दोपहर में आप पूजा करेंगे तो इससे भी आपको विशेष दोष लगता है। ऐसे में आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे, क्योंकि जब भगवान के आराम का समय होता है उस समय यदि आप घंटी बजाएंगे या पूजा अर्चना करेंगे तो मान के चलिए जितना किसी ब्राह्मणों को भूखा रखने से दोष लगता है, आप उतने ही बड़े दोष के भागीदार हो जाएंगे। तो यह दो गलतियां आपको नहीं करनी है। पूजा जब भी आप करें तो कोशिश करें कि 11 बजे तक आप पूजा कर लें और बाद में संध्या काल को पूजा करें। खड़ी दोपहर में पूजा करने से आपको बचना चाहिए।